हाय स्टूडेंट्स, नमस्कार। कैसे आप सभी। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अधिवृक्क ग्रंथि, ये अंतःस्रावी ग्रंथि है। अधिवृक्क ग्रंथि, अधि मतलब ऊपर, वृक्क के ऊपर जो हमारी किडनीज हैं उनके जस्ट ऊपर पाई जाती है, इसलिए इसको बोलते हैं अधिवृक्क ग्रंथि। ये एक इम्पोर्टेंट ग्रंथि है। <clears throat> इसके कॉर्टेक्स और मेडुला दो पार्ट होते हैं। जो उत्सर्जन तंत्र आया था उसमें मैंने आपको डिस्कस किया था भाई, इसके दो पार्ट होते हैं, कॉर्टेक्स मेडुला। तो कॉर्टेक्स से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं, मेडुला से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो अब हम इसकी स्थिति, इससे स्रावित हार्मोन्स की और इसका दूसरा कोई नाम है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट में हम देखते हैं इसकी स्थिति की बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट में हमें किडनी बनानी पड़ेगी। ये हमारे वृक्क, एक वृक्क जोड़ी होती है, तो ये लो ये दूसरा हो गया। ओके, ये इधर निकली होती हैं मूत्रवाहिनियाँ, और एक, एक वेन से ब्लड आता है और एक से जाता है। ये सिस्टम होता है दोनों का ही, एक से तो ब्लड आता है और एक से जाता है। तो जो वृक्क में रक्त आता है उसका नाम होता है रीनल, रीनल यानी वृक्क धमनी, और जाता है उसे बोलते हैं वृक्क सिरा। तो एक से आ रहा है, एक से जा रहा है, ऐसे होता है ये सिस्टम अटैच सारा का सारा। ओके, पर हमें तो अधिवृक्क ग्रंथि की बात करनी है। अधिवृक्क ग्रंथि यहाँ पर पाई जाती है, इसके जस्ट ऊपर कॉर्नर में। यह अधिवृक्क ग्रंथि ट्राइएंगुलर, ऐसे त्रिकोणाकार, ये होती है अधिवृक्क ग्रंथि। तो इसका नामकरण कर देते हैं, ये हो जाएगी अधिवृक्क ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि। ये हो जाएगा वृक्क, ये हो जाएगी मूत्रवाहिनियाँ, मूत्रवाहिनियाँ। इतना तो नामकरण हमें आता है, नॉर्मल सी बात है, तो <clears throat> हमने कर लिया। अब हम बात करते हैं इस, इस ग्रंथि की स्थिति की। ग्रंथि अपनी अधिवृक्क ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि। तो अधिवृक्क ग्रंथि की फर्स्ट में स्थिति की बात करते हैं, तो स्थिति इसकी होती है किडनी के ऊपर या वृक्क के ऊपर। स्थिति, स्थिति होती है इसकी वृक्क के जस्ट ऊपर, वृक्क के ऊपर। ओके, ये स्थिति की बात हुई। अब इसके वजन की बात करते हैं। वजन इसका चार से छः ग्राम तक हो सकता है, चार से छः ग्राम तक हो सकता है इसका वजन। ये दो मेन बातें कंप्लीट हुई। इसके बाद में इसका देखते हैं हार्मोन्स, कौन-कौन से हार्मोन स्रावित होते हैं इस ग्रंथि से। यह ग्रंथि लाल, भूरे, पीले रंग की होती है।
लाल भूरे रंग की, ओके। और इस ग्रंथि में कॉर्टेक्स और मेडुला का निर्माण होता है, वो एक्टोडर्म और मीजोडर्म दोनों से ही होता है। तो मुख्यतः हम ऐसे लिख सकते हैं, इसका निर्माण होता है, निर्माण की बात करें तो एक्टोडर्म से भी और मीजोडर्म से भी, दोनों से ही इसका निर्माण होता है। तो ये भी हमें बेसिक तौर पर याद रखनी, जो अपनी जर्म लेयर है एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म, उनसे अपना बॉडी का निर्माण होता है। जैसे कुछ ऑर्गन्स एक्टोडर्म से बने हुए, कुछ ऑर्गन्स मीजोडर्म से बने हुए। इस प्रकार ये अधिवृक्क ग्रंथि दोनों से, मीजोडर्म से और एक्टोडर्म दोनों से ही बनी हुई। अब हम बात करते हैं हार्मोन्स की। हार्मोन, तो इससे स्रावित हार्मोन्स को टू टाइप्स में डिवाइड कर रखा है हमने। देखिए ये तो भाग है मध्यांश, जिसे बोलते हैं हम मेडुला बोल सकते हैं या मध्यांश, मध्यांश बीच वाला भाग, और ये होता है कॉर्टेक्स या बोल सकते हैं वलकुट, वलकुट और मध्यांश। तो वलकुट से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं और मध्यांश से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो फर्स्ट में हम बात करते हैं अधिवृक्कीय वलकुट, अधिवृक्क वलकुट की बात करते हैं। वलकुट होता है ये बाहरी आवरण सा बन रहा है ना, इससे कौन कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो इसके हार्मोन्स 80 से 90 परसेंट इससे हार्मोन सिक्रेट होते हैं, 80 से 90 परसेंट। बचा कौन सा? अधिवृक्क मध्यांश, अधिवृक्क मध्यांश, इससे हार्मोन सिक्रेट होते हैं 10 से 15 परसेंट हार्मोन सिक्रेट होते हैं इससे, या 10 से 20 भी लेके चल सकते हैं, 10 से 20 ही ले लेते हैं। तो 10 से 20 परसेंट हार्मोन सिक्रेट हो जाते हैं अधिवृक्क मध्यांश से, और 80 से 90 परसेंट हार्मोन सिक्रेट होता हो जाते हैं अधिवृक्क वलकुट से। इतनी बात क्लियर हुई। अब इसके निर्माण की बात कर लेते हैं। तो अधिवृक्क वलकुट है वो तो बनता है मीजोडर्म से, तो इसकी बात लिख देते हैं हम, ये बनता है मीजोडर्म से, मीजोडर्म, ओके। और ये बनता है एक्टोडर्म से, एक्टोडर्म से इसका निर्माण होता है। तो हमें बात पता चल गई। तो अधिवृक्क मध्यांश से वो तो बनता है एक्टोडर्म से, और मीजोडर्म से बनता है अधिवृक्क वलकुट। इतनी बात क्लियर हुई। अब इससे हार्मोन सिक्रेट होते हैं तीन, तीन प्रकार की सेल समझो या तीन प्रकार के लेयर समझो, उससे तीन प्रकार के हार्मोन सिक्रेट होते हैं, जिसे हम बोलते हैं जी एफ आर। अब बात आती है जी एफ आर का मतलब क्या होता है, जी एफ आर। तो जी एफ आर का अर्थ होता है, पहला होता है जोना Zona glomerulosa, glow zona glomerulosa, glomerulosa, okay, zona glomerulosa एक इस तरह। दूसरा है जोना फेसिकुलेटा, एफ है ना तो फेसिकुलेटा, और आर है तो रेटिकुलेटा, जोना रेटिकुलेरिस या रेटिकुलेटा, जोना रेटिकुलेरिस, ओके। तो इस प्रकार से तीन टाइप्स के हार्मोन सिक्रेट होंगे इन तीन प्रकार की सेल से। जी एफ आर ये तीन स्तर होते हैं, जिसे जोन बता रखे, zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticulata. अब इससे हार्मोन सिक्रेट होंगे, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। जोना ग्लोमेरुलोसा से होता है, जोना ग्लोमेरुलोसा है उससे होता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स हार्मोन, मिनरलोकॉर्टिकॉइड जो मिनरल्स पर, जो मिनरल्स अपने सोडियम पोटेशियम कैल्शियम उन पर अपना प्रभाव दिखा, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। कॉर्टेक्स से स्रावित हो रहा था, लास्ट में लगा कॉर्टिकॉइड्स। मिनरल्स नाम का हार्मोन कौन सी सेल से कौन से स्तर से निकले, जोना ग्लोमेरुलोसा। अब जोना फैसिकुलेटा से निकलता है, जोना फैसिकुलेटा है उससे निकलता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, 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 ओके। इस प्रकार से दो हार्मोन, दो हार्मोन तो हमने देखिए, और तीसरा हार्मोन होता है लिंग हार्मोन बोल सकते हैं या उसे बोल सकते हैं एंड्रोजन हार्मोन। तीसरा होता है लिंग हार्मोन, लिंग हार्मोन याद कर लेना आप तो। तो इस प्रकार से तीन प्रकार के हार्मोन, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स मिनरल्स पर अपना एक्ट करेगा, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स जो ग्लूकोज है, फैट वगैरह, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन ये संचय होता है उस पर अपना एक्ट करेगा, और तीसरा है लिंग हार्मोन, लिंग हार्मोन एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, एंड्रोजन उन पर अपना रिएक्ट करेगा और गौण लैंगिक लक्षण है उन पर वो प्रभाव दिखाएंगे। इस प्रकार से बचा <clears throat> अधिवृक्क की मध्यांश, इससे दो ही प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं, वो एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन। इससे स्रावित हार्मोन हो जाएंगे एड्रीनलिन एवं नॉर एड्रीनलिन, नॉर एड्रीनलिन। वैसे मैंने जैसे ग्रंथियां थी तो उनका बेसिक एक बेसिक नॉलेज के रूप में डाला था भाई कौन कौन सी ग्रंथियाँ हैं, कहाँ स्थित होते हैं, उनकी स्थिति के बारे में, उनसे स्रावित हार्मोन के बारे में एक वीडियो डाला था। तो उसमें मैंने बताया था जो एड्रिनल ग्रंथि है, एड्रिनल या अधिवृक्क ग्रंथि है, ये अधिवृक्क ग्रंथि है, इससे स्रावित हार्मोन को बोलते हैं एड्रिनल या एड्रीनलिन हार्मोन। ये बेसिक तौर पर पढ़ते आते हैं 10th तक, पर अब आपने को पढ़ना है भाई इनके स्तर बांट दिए गए हैं। वल्कुट से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं, पर मध्यान्ह से अलग हार्मोन सिक्रेट होते हैं। और वैसे बेसिक नॉलेज पर आप बता सकते हो भाई एड्रीनलिन हार्मोन सिक्रेट होता है। ओके, यहाँ तक क्लियर। अब हम पहला हार्मोन्स लेके चले जोना ग्लोमेरुलोसा से पहला हार्मोन सिक्रेट होता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। इनको साफ कर दूंगा, ये तो बेसिक नॉलेज की बात है, डायग्राम या आप आसानी से दर्शा सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होनी चाहिए। पहला है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। मिनरलो, देखो भाई मिनरल्स क्या होते हैं, सोडियम पोटेशियम कैल्शियम, वो होते हैं मिनरल्स। मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स कॉर्टेक्स से स्रावित होता है, इसलिए इसके आगे लग रहा है कॉर्टिकॉइड्स। तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स क्या काम करता है, अपनी बॉडी में जो कैल्शियम है, <clears throat> sodium और NaCl, sodium और क्लोराइड, इसका तो क्या करता है, संचय करता है, और पोटेशियम है के, पोटेशियम उसको क्या करता है, उत्सर्जन करता है। तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स क्या करता है, सोडियम और क्लोराइड इसका तो करता है संचय, और एक होता है पोटेशियम के, उसको करता है उत्सर्जित, उत्सर्जित करवा देता है। तो ये क्या काम करता है, मिनरल्स हमारे जो मिनरल्स है ना, आयंस हैं, उनको एक निश्चित अमाउंट में या उसका नियमन रखता है सांद्रता का। इसे मुख्यतः एल्डोस्टेरोन भी बोलते हैं, एल्डोस्टेरोन हार्मोन्स भी बोलते हैं इसे। ओके, तो ये क्या करता है, सांद्रता का नियमन, सांद्रता का नियमन। ओके, ये दो लाइनें याद करनी है। इसे एल्डोस्टेरोन बोल सकते हैं, सांद्रता का नियमन करता है। जो पोटेशियम है उसको तो एग्जिट करता है, सोडियम और क्लोराइड NaCl उसको क्या करता है, संचय करता है। इसके बाद मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, इसके बाद में दूसरा हार्मोन आ रहा है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। ओके, कॉर्टेक्स से स्रावित हो रहा है इसलिए लग रहा है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। इसको हम बोल सकते हैं कॉर्टिसोल या कॉर्टिसोन हार्मोन भी बोलते हैं, कॉर्टिसोल या कॉर्टिसोन, कॉर्टिसोन हार्मोन भी बोलते हैं हम। देखिए जो अधिवृक्क ग्रंथि है वयस्क में, इसे हम जीवन की बुद्धिमानी बोलते हैं, जीवन की बुद्धिमानी। ये आपको याद रखना, मैं इसका जो कारण है वो स्पष्ट करके आपको बताऊंगा। याद रखना, अधिवृक्क ग्रंथि जीवन की बुद्धिमानी, जीवन की बुद्धिमानी। याद रखना, इसका जो कॉन्सेप्ट है वो लास्ट में क्लियर कर दूंगा। इससे पहले हम इसके बारे में, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के बारे में और डिस्कस करते हैं। ये क्या काम करता है, वसा हो गई, प्रोटीन्स हो गए और कार्बोहाइड्रेट हो गए, ग्लूकोज हो गया, उसका क्या करवाता है, ये संचय करवाता है। तो ये डिस्कस करते हैं हम इससे पहले। तो ये कर रहे हैं, जैसे ग्लूकोज हो गया, वसा हो गई, कार्बोहाइड्रेट हो गई और प्रोटीन हो गई, इनका स्तर क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। स्तर बढ़ाने के लिए क्या क्या होगी, जैसे ग्लूकोज है तो ग्लूकोज को लेके चलते हैं मेनली, इसका स्तर बढ़ने के लिए क्या क्या प्रोसेस होगी, ग्लाइकोजेनेसिस, जेनेसिस का अर्थ होता है जुड़ना, ग्लाइकोजेनेसिस। तो ग्लाइकोजेनेसिस होगा तो ग्लूकोज होगा वो जुड़ेगा, स्टोर होगा, मैंने बता दिया आपको स्टोर करना है। और एक क्या होगा, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोनियोजेनेसिस। ग्लाइकोनियोजेनेसिस, नियो का अर्थ होता है न्यू, तो नया ग्लाइकोज है उसका निर्माण हो सकता है या फिर ये एक संचय हो सकता है ग्लाइकोजन के रूप में। इसी के साथ में एक आ रहा है यूरियोजेनेसिस को भी प्रेरित करता है इस स्टोरेज की प्रक्रिया में, यूरियोजेनेसिस। तो ये तीन प्रोसेस होंगी। जेनेसिस का अर्थ था, आप तो ये याद रखना, जेनेसिस होता है जुड़ना, तो ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोनियोजेनेसिस और यूरियोजेनेसिस। मुख्यतः क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, इनका संचय होता है, इसका स्तर बढ़ता है बॉडी में। इसी के साथ में ये हार्मोन ग्लाइकोकॉर्टिकॉइड्स हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, इसको बता रखता है, इसको बता रखा है प्रतिरक्षी निषेधात्मक। तो प्रतिरक्षी निषेधात्मक क्यों कहते हैं, इसका कारण सुन लीजिए। प्रतिरक्षी निषेधात्मक, देखिए हमारी बॉडी में क्या होता है कि जो भी ऊतक हैं, कोई भी सेल हो, ऊतक हो या रक्त, इसमें क्या पाया जाता है, एंटीजन और एंटीबॉडी, ये दोनों ही पाए जाते हैं, एंटीजन और एंटीबॉडी। एंटीजन क्या होता है कि एंटीजन जो अपने से विपरीत एंटी आते हैं उनको रोकते हैं। कौन? एंटीबॉडी। जैसे एंटीजन आ रहा है, बाहरी रूप से प्रवेश या रोगाणु बोल सकते हैं, बाहरी रूप से प्रवेश से जो पदार्थ है या रोगाणु, वो हमारे जो बॉडी है उसको एक्टिविटी उनको स्थिर करते हैं या रोगी करते हैं। उसके लिए क्या होता है, एंटीबॉडी बनती है और वो उसको क्या कर देती है, नष्ट कर देती है उनको। तो ये क्या काम कर रही है ग्रंथि, जैसे एंटीबॉडी बन रही है ना, तो उस एंटीबॉडी को क्या कम रही है, कम कर रही है, वो बन रही है उसका बनना कम कर रही है, बनना कम कर रही है। यानी इसका अर्थ ये हुआ, जैसे हमारी बॉडी में कोई दूसरा ऑर्गन जैसे त्वचा हो गई, कोई सेल्स हो गई, टिश्यू हो गई, उसको ट्रांसप्लांट किया गया ऑपरेशन के द्वारा, ट्रांसप्लांट किया गया, तो उस टाइम क्या करती है, उसको एक क्या बोल सकते हैं हम, सेट कर देती है। अगर ये निषेधात्मक न हो तो उसको क्या करेगी, प्रतिरक्षी बन जाएंगी और उसको क्या कर देंगी, हटा देंगी वहां से, यानी उसको नष्ट कर देंगी, एंटीजन एंटीबॉडी की प्रक्रिया हो जाएगी। तो इसी स्थिति में अपने लिए लाभकारी है प्रतिरक्षी निषेधात्मक। जैसे कोई ऑर्गन्स का ट्रांसप्लांट किया गया है तो ये प्रतिरक्षी निषेधात्मक रूप में कार्य कर रही है, तो उस स्थिति में क्या होगा, जो ऑर्गन्स या टिश्यू है वो सेट हो जाएगा, उसको बॉडी इग्नोर नहीं करेगी, यानी एग्जिट नहीं करेगी, एंटीजन एंटीबॉडी की प्रक्रिया नहीं होगी। बुक से देखना, दो लाइनें क्लियर हो जाएंगी। प्रतिरक्षी निषेधात्मक का अर्थ हुआ जो प्रतिरक्षी बन रही है उसको कम करती है। जैसे कोई टिश्यू ऑर्गन या ट्रांसप्लांट हो रही है तो उस स्थिति में ये लाभकारक है। इसी के साथ में आ रहा है लिंग हार्मोन, तीसरा हार्मोन आ रहा है लिंग हार्मोन। लिंग से याद आया, लिंग हार्मोन तीन है, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन और एंड्रोजन। एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, ये तो मादा में लिंग हार्मोन है, और एंड्रोजन, एंड्रोजन। तो ये तीनों लिंग हार्मोन है, इनका मेन रोल क्या होता है, ये जनन अंगों, जनन अंग जैसे हमने मेल के और फीमेल के और अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं जनन अंग, उनका निर्माण और यौनारंभ को प्रारंभ करते हैं। तो ये क्या क्या कर रहे हैं लिंग हार्मोन, एक तो जनन अंगों का निर्माण और यौनारंभ, यौनारंभ को क्या करते हैं, प्रारंभ करते हैं। यौनारंभ बोल सकते हैं हम, या जवानी अवस्था, उसको क्या करते हैं, प्रारंभ करते हैं। ये हार्मोन नर व मादा में जो जनन पेशियां हैं उनको विकसित करते हैं। इस प्रकार से लिंग हार्मोन की स्टोरी कंप्लीट।
एड्रिनल जो कोर्टेक्स है उसे तीन प्रकार के हार्मोन आए कोर्टेक्स यानी वलकुट से। जैसे पहला आया लिंग हार्मोन, मान लो तीसरा आया था वैसे तो लिंग हार्मोन आया एक, एक आया है ग्लूकोकोर्टिकोइड्स और एक आया है मिनरलोकोर्टिकोइड्स। ये स्रावित हो रहे हैं जी एफ आर, ग्लोमेरुलोसा, फेसिकुलेटा और रेटिकुलेसिस, ये तीन स्तर पाए जाते हैं, उनसे तीन प्रकार के हार्मोन सिक्रेट होते हैं। अब हम बात करते हैं जो इसके बाद में आ रही है ना मध्यांश, मध्यांश से एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन, ये दो ही प्रकार के हार्मोन सिक्रेट होते हैं। ये इम्पोर्टेंट हार्मोन होते हैं। ये क्या करते हैं, जैसे भय हो रहा है, डर लग रहा है, आपातकालीन की स्थिति है, उस स्थिति में सिक्रेट होते हैं। इसीलिए इस ग्रंथि को क्या कहते हैं, जीवन की बुद्धिमानी। जैसे हम खड़े हैं, चल रहे हैं रास्ते से, अचानक से कोई गाड़ी आई तो क्या हम उसके सामने टकराने की कोशिश करेंगे? नहीं, उसे बचेंगे। अचानक से हार्मोन सिक्रेट होंगे, हमारे सांस फूल जाएगी, हृदय की धड़कन, पुतलियां ऐसे फैल के हो जाएंगी डरावनी सी, और पसीना आ जाएगा, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, ऐसे दड़ मतलब धड़ाम से पड़ जाएंगे या गिर गिर जाएंगे, मतलब बचने की कोशिश करेंगे, कहने का अर्थ ये है। तो उस स्थिति में जीवन की बुद्धिमानी यानी जीवन को रक्षक, जीवन रक्षक या जीवन की बुद्धिमानी, उस स्थिति में क्या करते हैं, हम दौड़ते भी हैं, भय भी होता है और संघर्ष भी करते हैं। तो इसको थ्री एफ ग्रंथि बोलते हैं, three F, fear, fight and flight. ये सारी की सारी बातें आएंगी, देखिए आप साथ के साथ। तो पहला हार्मोन लेके चल रहे हैं हम अधिवृक्क मध्यांश से, एड्री <clears throat> adrenaline हार्मोन। एड्रीनलिन हार्मोन। तो ये एड्रीनलिन हार्मोन है, ये क्या काम करता है एड्रीनलिन हार्मोन? ये अनुकंपी तंत्रिकाएं, जो अनुकंपी, जैसे मैंने तंत्रिका तंत्र पढ़ाया था, तो एक तो था केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जिसके पार्ट थे मस्तिष्क और मस्तिष्क और मेरुरज्जु। इसी के साथ में परिधीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क और मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाएं, ओके। इसी के साथ में आ रहा था जो परिधीय तंत्रिका तंत्र, वो एक कायिक तंत्रिका तंत्र और एक बना रहा था स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के दो पार्ट थे, अनुकंपी और परानुकंपी। तो ये क्या काम कर रहा है एड्रीनलिन हार्मोन? अनुकंपी तंत्रिकाओं से होने वाली क्रियाओं को संचालित करता है। अनुकंपी क्रियाएं, अनुकंपी क्रियाओं को संचालित। तो ये अनुकंपी वर्ड है, ये आपको याद आ गया। जैसे तंत्रिका तंत्राओं को, तंत्रिका तंत्र था उसका जो मैंने क्लासिफिकेशन बताया था उस वीडियो में बता रखा अच्छी तरीके से। तो वो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से रिलेटेड ये हमारी क्रियाएं वो क्या क्या होती हैं, जैसे क्या क्या होती हैं उस स्थिति में पहला हम देखते हैं आंखों की पुतलियों का फैलना, आंखों की पुतलियों का फैलना। आंखों की पुतलियां क्या होती हैं, फैल जाती हैं। और क्या होता है, दूसरी आंखों की पुतलियां फैल गई, इसी के साथ में होता है आंखों की पुतलियां फैल जाएंगी, हृदय की धड़कन बढ़ जाएगी, हृदय की धड़कन बढ़ जाएगी। और साथ में क्या होगा, श्वसन दर भी बढ़ जाएगी, श्वसन दर भी बढ़ेगी, हृदय की धड़कन भी बढ़ेगी, आंखों की पुतलियां फैल जाएंगी यानी बढ़ेगी। इसी के साथ में हम देख सकते हैं glucose, glucose level in blood, glucose में, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल क्या होगा, बढ़ जाएगा इस स्थिति में। इसी के साथ में इसमें क्या होता है, शरीर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, शरीर के रोंगटे भी खड़े हो जाते हैं। तो ये अनुकंपित क्रियाएं उन पर कौन कार्य कर रहा है, एड्रीनलिन हार्मोन। जैसे शरीर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं अपनी कंप्लीट बॉडी के, और पसीने आ जाते हैं, हृदय की धड़कन, सांस फूलने लगती है, आँख की बाहर आ जाती है ऐसे एकदम से भय की स्थिति में, उस स्थिति में ये कार्य करता है एड्रीनलिन हार्मोन। इसी के साथ में एड्रीनलिन हार्मोन संकटकालीन परिस्थितियों में सामना करके उसे हमने बचाने का तैयार रखता है, यानी मानसिक संतुलन बनाता है, गुस्से डर उसके समय स्राव करता है अपना। इसके बाद में आता है नॉर एड्रीनलिन हार्मोन, नॉर एड्रीनलिन हार्मोन। तो नॉर एड्रीनलिन हार्मोन क्या काम करता है, इसे हम बोलते हैं three F hormone. Three F hormone क्यों बोलते हैं, तीन एफ, एक एफ ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा। तो फियर पहला का है फियर, फाइट और फ्लाइट। फ्लाइट का अर्थ होता है पलायन, फाइट का अर्थ होता है संघर्ष या लड़ना, और फियर का अर्थ होता है डर। डर, संघर्ष, पलायन। कोई अचानक से कोई घटना घटित हो तो हमें डर लगता है, हम उसे संघर्ष करते हैं तो बचते हैं, या फिर कहीं से दब जाते हैं तो उसे उठा के और क्या होता है, दौड़ते हैं हम। तो फियर, फाइट एंड फ्लाइट, इसलिए इसको क्या बोल दिया, थ्री एफ ग्रंथि भी बोल दिया। संकटकालीन परिस्थितियों में ये अपना प्रभाव रिएक्ट करती है, साथ में ब्लड वेसल्स है उसको फैलाती हैं, ये याद रखना है थ्री एफ ग्रंथि। और रक्त वाहिनियाँ फैल जाती हैं, रक्त वाहिनियाँ क्या होंगी, फैल जाएंगी। इसी के साथ में ये ग्रंथि क्या काम करती है, विपत्ति की स्थिति में शर्करा हो गई, जैसे अपना ग्लूकोज हो गया, लवण हो गया, उपापचयी क्रियाएं हो गई, और लैंगिक विकास संबंधी क्रियाओं पर भी नियंत्रण करती है। तो इसका मुख्य रोल क्या है, जैसे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कुछ प्रक्रियाओं को बढ़ा रहा है, पर परानुकंपी तंत्रिका तंत्र उस क्रियाओं का नियमन कर रहा है, उसको कम कर रहा है, उसको रोक रहा है। और ये बता रहा है थ्री एफ ग्रंथि, फियर, फाइट एंड फ्लाइट।
ये भी याद करना अपने को इम्पोर्टेंट है। बात आ जाए शॉर्ट क्वेश्चन में थ्री एफ ग्रंथि किसे कहते हैं, तो आपको बता के आनी है एड्रिनल ग्रंथि। कौन सा हार्मोन, नॉरएड्रेनालिन हार्मोन। ओके, अब हम बात कर लेते हैं जो अधिवृक्क ग्रंथि अपनी, उससे कौन कौन से रोग होते हैं। रोग, रोग क्या होते हैं? रोग वो होते हैं या तो कोई हार्मोन ज़्यादा मात्रा में सिक्रेट होता है तो हानि पहुंचाएगा बॉडी में, या कम मात्रा में सिक्रेट होता है तो भी हानि पहुंचाएगा। इसका एक निश्चित लेवल होना चाहिए। तो अब हम देखते हैं अधिवृक्क ग्रंथि के अल्पस्राव से होने वाले रोग। इनको मैं साफ कर दूं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं चाहें तो। कोई अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट कर सकते हैं या वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। एक से दो बार देख ले वीडियो को, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। फर्स्ट में हम देखते हैं अल्पस्राव से होने वाले रोग। अल्पस्राव से होने वाले रोग। अल्पस्राव किसका होगा भाई? अल्पस्राव होगा अधिवृक्क ग्रंथि में एड्रीनलिन हार्मोन। ये मुख्य हार्मोन पढ़ रहे हैं, एड्रीनलिन हार्मोन, ये मुख्य हार्मोन होता है अपना। तो अल्पस्राव होगा तो पहला रोग हो रहा है, पहला रोग है एडिसन रोग। एडिसन रोग, देखिए एडिसन रोग होगा तो क्या होगा, हमारी बॉडी में कुछ मिनरल्स हैं उनकी क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। जैसे कॉर्टेक्स में सोडियम और जल की मात्रा में क्या हो जाती है, अत्यधिक कमी हो जाती है। साथ ही साथ उत्सर्जन और निर्जलीकरण भी हो जाता है। जैसे सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया और जल हो गया, इसकी क्या हो जाएगी, कमी। कमी होगी तो क्या होगा, निर्जलीकरण। निर्जलीकरण, निर्जलीकरण क्या होता है, जल की हो जाती है कमी। जल की क्या हो जाती है, कमी। जल की कमी हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, अपनी त्वचा हो गई और बॉडी की अन्य रिएक्टिविटी उपापचय क्रियाएं होती हैं वो कम हो जाएंगी, त्वचा शुष्क हो जाएगी, फटने लग जाएगी और बार बार प्यास लगी, मस्तिष्क कमजोर हो जाएगा, मितली, घबराहट होना, चक्कर आना। तो अधिवृक्क ग्रंथि को हम क्या कह सकते हैं, जीवन। तो इसमें क्या क्या हो रहा है, जल की कमी, जल की कमी हो रही है, मांसपेशियां कमजोर, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, घबराहट, घबराहट होना और इसी के साथ में मस्तिष्क कमजोर हो जाएगा। और जैसे त्वचा हो गई वो हो जाएगी शुष्क, त्वचा हो जाएगी शुष्क। तो इस प्रकार से कुछ लक्षण होते हैं, इसे हम बोल सकते हैं जीवन रक्षक हार्मोन भी बोल सकते हैं। ये हार्मोन है अल्पस्राव को। इसके बाद में दूसरा रोग आता है, ये आगे रोग आएंगे वो आएंगे अधिकता से स्रावित होने वाले। ये अल्पस्राव से स्रावित होने वाले रोग थे। पहला <clears throat> ये हो गया अधिकता से या अधिक स्राव से होने वाले रोग। इसका अधिक स्राव हो जाएगा तो कौन कौन सा रोग होगा? पहला रोग आ रहा है कौन सा रोग? कुशिंग रोग। पहला रोग है कौन सा रोग, कौन सा रोग। दूसरा आ रहा है कुशिंग रोग, कुशिंग रोग। तो कौन से रोग में क्या होता है कि भाई कौन से रोग में कॉर्टिकॉइड्स की अधिकता से उत्पन्न होता है। इसे क्या होता है कि सोडियम पोटेशियम ये होते हैं, इन आयंस का संतुलन बिगड़ जाता है। जैसे सोडियम पोटेशियम इनका क्या होता है, संतुलन बिगड़ जाता है आयंस का। इसके कारण होता है एग्जिट भी हो सकते हैं या यानी ज़्यादा मात्रा में उत्सर्जित भी हो सकते हैं या स्टोर भी हो सकते हैं। इसके बाद में आ रहा है कुशिंग सिंड्रोम या कुशिंग रोग। इसमें क्या होता है, ग्लाइकोजन का अधिक जमाव उसके कारण, ग्लाइकोजन के जमाव के कारण, ग्लाइकोजन है ग्लूकोज है वो ज़्यादा मात्रा में जमाव हो जाएगा तो हो जाएगा प्रोटीन अपचय बढ़ जाता है और अनियंत्रित वृद्धि होती है। ग्लाइकोजन के जमाव प्रोटीन अपचय बढ़ेगा और क्या होगा, प्रोटीन अपचय बढ़ने के साथ साथ हो जाएगा अत्यधिक वृद्धि, अधिक वृद्धि जिसे हम बोल सकते हैं ओवरग्रोथ। इसी के साथ में तीसरा रोग आ रहा है, तीसरा रोग है ग्लाइकोसेमिया, ग्लाइकोसेमिया। और इसके बाद में आता है गाइनेकोमेस्टिया, एड्रिनल मिरिडिज्म और इडिमा। देखिए गाइनेकोमेस्टिया और एड्रिनल मिरिडिज्म में क्या होता है कि दोनों के दोनों उभयलिंगिता के लक्षण दर्शाते हैं। जैसे स्त्री है तो स्त्री में जैसे कमी हो रही, सॉरी अधिक स्राव से हो रहे हैं ये रोग, अधिक स्राव हो रहा है तो उसमें पुरुषों के लक्षण प्रकट हो जाते हैं। जैसे आवाज़ का भारी होना, दाढ़ी मूछें आने लग जाती हैं चेहरे पर, और कुछ और लक्षण प्रकट हो जाए जैसे पुरुष से रिलेटेड। इसी प्रकार दोनों में उभयलिंगता के लक्षण दर्शा दर्शा <clears throat> प्रकट हो जाते हैं। दोनों में यही बात होती है, मुख्यतः ये बता रखी है कि एड्रिनल विरिडिज्म और गाइनेकोमेस्टिया, इसमें उभयलिंगता, नर में मादा के लक्षण, मादा में नर के लक्षण हो जाएंगे अधिक स्राव के कारण। इसके लास्ट में आ रहा है इडिमा। इडिमा में क्या होता है, इडिमा एक सिंपल सा रोग है जिसमें रक्त, रक्त में जो जल का लेवल है वो ज़्यादा हो जाएगा, बॉडी जगह जगह से फूल जाएगी और सोडियम पोटेशियम क्या होता है, ये एग्जिट हो जाते हैं बॉडी से, कम हो जाते हैं, इससे मांसपेशियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और प्रॉपर वर्क नहीं कर पाती हैं। इस प्रकार से अल्प स्राव से और अधिक स्राव से स्रावित होने वाले हार्मोन हमने देखे। अधिक स्राव से स्रावित हो रहा था जैसे ईडीमा हो गया, एड्रिनल विरिडिज्म हो गया, ग्नाइकोमेस्टिया हो गया, कुशिंग हो गया और हो गया कांस रोग हो गया। और अल्प स्राव से हो रहा है एडिसन रोग हो रहा है। एडिसन रोग में क्या हो रहा है, ये जीवन रक्षक हार्मोन भी बोल रहे थे हम इसे, और इसमें त्वचा त्वचा शुष्क हो जाएगी, रक्त का ग्लूकोज लेवल है वो बढ़ जाएगा, निर्जलीकरण, घबराहट, मितली, मस्तिष्क में सोडियम पोटेशियम इनका स्तर बिगड़ जाएगा। इस प्रकार ये कुछ रोग हो गए। और कॉर्टेक्स मध्यांश स्रावित हार्मोन अलग अलग, ये आपको याद। तो हाय गाइज, आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें और आपको कहीं भी कुछ प्रॉब्लम होती है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स में पूछ।